Hello everyone, welcome in dear sister channel. आज मैं आपके साथ चीकू मीकू की एक और story share कर रही हूँ। जैसा कि मैं आपसे कहती हूँ कि अगर आपको अपनी English को इम्प्रूव करना है तो आप छोटी छोटी स्टोरीज़ पढ़ा करें, जिससे कि जो English की वोकेबलरी है वो इन्हेंस होगी, साथ ही साथ आपके अंदर English को लेकर के एक कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। तो let us start. यहाँ पे ये है चीकू एंड ये है मीकू और ये है मोती। सबसे पहली लाइन यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, Moti was looking for a place to sleep, यानी कि यहाँ पे एक तरह से हेडलाइन दी है कि Moti was looking for a for a place to sleep. यहाँ पे वॉज लगा है, सबसे पहले जो टेंस है वो पास्ट का है। फॉर अ प्लेस यानी कि जगह, टू स्लीप मतलब सोने के लिए, यानी कि मोती सोने के लिए जगह ढूंढ रहा था। यहाँ पे एक हेडलाइन यानी कि एक लाइन दी हुई है कि मोती सोने के लिए जगह ढूंढ रहा था। उसके बाद मोती देखिए अब क्या कह रहा है, मोती कह रहा है I am sleepy, I am sleepy यानी कि मुझे नींद आ रही है। I will have to look for a place, I will मतलब विल होता है फ्यूचर के लिए यूज़, ठीक है। I will have to look for a place यानी कि मुझे जगह ढूंढनी होगी, प्लेस मतलब जगह, ठीक है। I will have to look for a place यानी कि मुझे जगह ढूंढनी होगी, ऐसा यहाँ पे मोती कह रहा है। अब मोती को यहाँ पे ड्रम दिखा, ये क्या है, ड्रम है, ड्रम है। वो क्या कह रहा है, वो क्या सोच रहा है, कह रहा ये सोच रहा है कि I think, I think I will sleep myself inside मतलब अंदर, that drum, यानी कि कह रहा है कि I think, I think मतलब मुझे लगता है, मुझे लगता है, I think मुझे लगता है, I will sleep myself inside that drum, यानी कि मुझे लगता है कि मैं ड्रम के अंदर सो जाऊंगा। विल लगा है यानी कि फ्यूचर की बात, सो जाऊंगा, मुझे लगता है कि मैं ड्रम के अंदर सो जाऊंगा। ये मोती ने सोचा और वो इस ड्रम के अंदर सो गया। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, मोती स्लीप नहीं लिखा है, यहाँ पे लिखा है स्लेप्ट, ठीक है, यानी कि सो गया। Moti slept off inside the drum, यानी कि इस ड्रम के अंदर मोती सो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, यहाँ पे हेडलाइन दी है meanwhile Chiku and Miku were on a walk. यहाँ पे वर क्यों लगा है, क्योंकि यहाँ पे चीकू एंड मीकू यहाँ पे सिंगुलर नहीं है। अगर सिंगुलर होता तो यहाँ पे वॉज लगता, यहाँ पे वर इसीलिए लगा है क्योंकि यहाँ पे चीकू और मीकू दो हैं, यहाँ पे एक वचन नहीं है बल्कि यहाँ पे बहुवचन है, इसलिए यहाँ पे वर लगा है, ठीक है। मीन वाइल मतलब होता है इस दौरान, इस दौरान चीकू मीकू सैर पर थे यानी कि वॉक पर थे। Were on a walk, on a walk मतलब सैर पर थे यानी कि वॉक पर थे, ठीक है। वो उस दौरान यानी कि इस दौरान पे जो चीकू मीकू है वो सैर पर थे। यहाँ पे मैं है नहीं बोल रही हूँ, यहाँ पे मैं थे, थे बोल रही हूँ। थे मतलब होता है यानी कि पास्ट टेंस की बात बोल रही हूँ, यहाँ पे है नहीं है, यहाँ पे वर लगा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो चीकू मीकू है वो उस ड्रम को देख रहे हैं और कह रहे हैं हे लुक, हे लुक मतलब हे देखो, there is a big drum on the road, यानी कि रोड पर एक बहुत बड़ा उनको दिख रहा है, ये ड्रम दिख रहा है, तो कह रहे हैं देयर इज़ अ, यहाँ पर एक बहुत बड़ा ड्रम है रोड पर, रोड पर बहुत बड़ा ड्रम है, ड्रम है, वो ये कह रहे हैं, ठीक है। तो वो क्या सोच रहे हैं, जो ची जो मीकू है वो सोच रहा है कि let's remove it, let's remove it यानी कि इसे let's remove it from the middle of the road, middle मतलब बीच, मतलब बीच से, ठीक है, middle of the road and keep it, keep मतलब होता है रखना, इट मतलब इसे, असाइड मतलब एक तरफ, यानी इसे सड़क के बीच से हटा दें और एक तरफ रख दें। ऐसा यहाँ पे जो मीकू है वो कह रहा है कि let's remove it from the middle of the road and keep it aside, यानी कि इसे सड़क के बीच से हटा दें और एक तरफ रख दें। फिर वो दोनों क्या कर रहे हैं, आपको पुश करते दिख रहे हैं। लिखा क्या है यहाँ पे, let's push it hard, hard मतलब ज़ोर से, पुश मतलब धक्का देना, चलो इसे ज़ोर से धक्का दें, ऐसा ही कहते हुए वो उस ड्रम ड्रम को धक्का दे रहे हैं, ठीक है। अब इस ड्रम के अंदर तो मोती था, तो मोती हिलने लगता है। वो क्या कह रहा है, जो मोती है वो हिलने लगता है और वो कह रहा है ओ no what's happening, what's happening मतलब यानी कि क्या हो रहा है। वो ऐसे सोच रहा है ओ नो क्या हो रहा है, व्हाट्स मतलब क्या, हैपनिंग मतलब हो रहा, यानी कि क्या हो रहा है, वो ऐसा कह रहे हैं व्हाट्स हैपनिंग, ऐसा यहाँ पे मोती सोच रहा है। फिर यहाँ पे उसी मतलब कि यहाँ पे आपको बिल्ली दिख रही होगी, ये है चीकू मीकू, ये है मोती, ड्रम के अंदर मोती है और यहाँ पे चीकू मीकू है ये, और यहाँ पे बिल्ली है। तो just then a cat passed by, a cat मतलब यानी कि तभी एक बिल्ली, अ कैट यानी कि अ कैट मतलब एक कैट लिखा है यानी कि एक बिल्ली, तभी जस्ट देन यानी कि तभी a cat passed by, a cat मतलब एक बिल्ली वहाँ से गुजरी। और ये बिल्ली ने जैसे ही चीकू मीकू को देखा कह रहे ओ वो Chiku and Miku were trying to remove the drum, were trying to यानी कि आर ट्राइंग टू, वर नहीं आर ट्राइंग यानी कि प्रेजेंट की बात हो रही है यहाँ पे, यहाँ पे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है। Chiku and Miku are, is am are जहाँ पे लगता है इज़ एम आर, वो प्रेजेंट की बात होती है। इज़ एम आर अगर लगा है वर्ब तो इसका मतलब कि वो प्रेजेंट की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आर लगा है यानी कि प्रेजेंट है, ट्राइंग लिखा है, I N G लिखा है यानी कि I N G form है, तो यहाँ पे कॉन्टिन्यूस होगा यानी कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस है यहाँ पे। Chiku and Miku are trying to remove the drum, वो कह रहा है चीकू मीकू कोशिश कर रहे हैं ड्रम को हटाने की, ऐसा वो कह, वो बिल्ली देखकर सोच रही है कि चीकू मीकू ड्रम हटाने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहाँ पे जो बिल्ली है वो क्या कह रही है, वो वो कह रही है I will catch hold of Miku in just one pounce, यानी कि I will, मैं सिर्फ एक झटके में, झपट्टा, देखिए पाउंस मतलब होता है झपट्टा मारना, ठीक है। तो वो यहाँ पे लिखा क्या, I will catch hold of Miku in just one pounce, यानी कि मैं सिर्फ एक झटके में मीकू को पकड़ लूँगा। यहाँ पे ऐसा बिल्ली सुल्ली सोच रही है। यहाँ पे आपको बिल्ली कैच करती हुई दिख रही होगी, तो बिल्ली यहाँ पे क्या लिखा है, cat try to pounce on Miku, यानी कि बिल्ली ने मीकू पर झपटने की कोशिश की।
अब यहाँ पे जो चीकू था वो कह रहा है मीकू से रन मीकू रन, भाग मीकू भाग। फिर यहाँ पे जो बिल्ली थी वो वो इस ड्रम पे गिरती है। तो लिखा क्या है, thud the cat fell, fell मतलब गिरना, ऑन द ड्रम यानी कि बिल्ली ड्रम पर गिर गई, यहाँ पे ये लिखा है। अब उसके अंदर, उस ड्रम के अंदर मोती बैठा था, मोती सो रहा था। यहाँ पे मोती जो है वो क्या है, वो क्या कह रहा है, why is this cat here. Why मतलब क्यों, इस मतलब है, दिस मतलब ये, कैट मतलब बिल्ली, हेयर मतलब यहाँ, यानी कि वो कह रहा है यहाँ ये, ये बिल्ली यहाँ क्यों है, ये बिल्ली यहाँ क्यों है, ऐसा यहाँ पे मोती सोच रहा है। फिर वो जो बिल्ली है उसने अ, मोती को देखा और वो कह रहा है ओ no Moti was sleeping inside it. यहाँ पे देखिए वॉज स्लीपिंग, स्लीपिंग यानी कि I N G form है, वॉज है यानी कि ये पास्ट कॉन्टिन्यूस है। ये कौन सा टेंस हुआ, ये पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस हुआ। Moti was sleeping inside it यानी कि जो बिल्ली है वो देखकर क्या कह रही है, इसके अंदर मोती सो रहा था। ठीक है, I will have to run, I will have to run यानी कि मुझे भागना होगा, I will have to run मुझे भागना होगा, ऐसे यहाँ पे बिल्ली सोच रही है। उसके बाद जो मोती था वो क्या कह रहा है कि you can not run away, away मतलब दूर, you can मतलब होता है सकता, तो यू कैन नॉट रन मतलब यानी कि यहाँ पे सेंटेंस पढ़ी, यहाँ पे इसका मतलब है you can not run away from me, from मतलब से, मी मतलब मुझसे, यानी कि तुम मुझसे दूर नहीं भाग सकते, हा हा हा, ऐसा यहाँ पे जो मोती था वो कह रहा है। अब यहाँ पे लिखा गया है Moti caught hold of the cat's tail, यानी कि मोती ने पकड़ी बिल्ली की पूंछ। और यहाँ पे जो बिल्ली है अब वो क्या कह रही है, बिल्ली कह रही है leave me I have not done anything, यानी कि मुझे छोड़ दो, मैंने कुछ नहीं किया। लीव मी यानी कि मुझे छोड़ दो, I have not done anything यानी कि मैंने कुछ नहीं किया। अब यहाँ पे जो चीकू मीकू हैं उन्होंने देख लिया, वो क्या कह रहे हैं कि the cat is going to get beaten up now. अब मतलब यानी कि नाउ, नाउ मतलब अब, यानी कि वो कह रहे हैं कि बिल्ली अब पिटने वाली है। The cat is going to get beaten up now यानी कि बिल्ली अब पिटने वाली है। और वो जाते हैं मोती के पास और कहते हैं मोती लीव हिम, हिम मतलब उसे, लीव मतलब छोड़ दो, मोती उसे छोड़ दो, लेट हिम गो यानी कि उसे जाने दो। आई होप आपको इस वीडियो से हेल्प मिलेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।